जो हमारा सब्जेक्ट है B.Com थर्ड सेमेस्टर में, उसका एक चैप्टर करेंगे जिसमें हम देखेंगे कि इस चैप्टर से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमें एग्जाम में आते हैं, थियरी पॉइंट ऑफ व्यू से कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो आपसे पूछे गए हैं फाइव और फिफ्टीन मार्क्स में, जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड होंगे। एंड इसके बाद हम उसके न्यूमेरिकल्स करेंगे इसकी नेक्स्ट वीडियो में। इससे पहली वीडियो में हमने स्क्यूनेस किया था, उसके जितने भी थ्योरेटिकल क्वेश्चंस बनते हैं वो कर लिए एंड प्रैक्टिकल क्वेश्चंस जितने भी बनते हैं वो सारे कर लिए। अगर आपने नहीं देखा तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या फिर आप वीडियो को पॉज करके चैनल पे विजिट कर सकते हैं, वहाँ पे भी सब्जेक्ट के नाम से या फिर स्क्यूनेस वाले चैप्टर के नाम से क्या है वहाँ पे आपको वीडियोस मिल जाएंगी। टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में होता है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी अपडेट होती है तो सबसे पहले वहाँ सेंड हो जाती है एंड वीडियोज़ जब भी बनती हैं सबसे पहले वहाँ पर क्या है सेंड हो जाती है। तो स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो में चैप्टर को, dispersion. तो dispersion में हम पहले मीनिंग देखेंगे, फिर जैसे जैसे हम आगे बढ़ते रहेंगे तो हमें पता लगता रहेगा कि इससे कौन-कौन से क्वेश्चंस आते हैं थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, और फिर उसके बाद जो भी आपके एग्जाम में प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू आए या फिर हर एक मेथड से हम क्या है एक प्रैक्टिकल कर लेंगे सो that आपको क्या है अंडरस्टैंडिंग हो जाए। ठीक है, ये जो सब्जेक्ट है ये Business Mathematics एंड Statistics है, बट जो dispersion है, जो dispersion है, ये जो चैप्टर है ये आपको अलग अलग मैथ्स के उसमें आ सकता है। तो अगर थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके क्वेश्चन ये बन रहे हैं तो उन सबके लिए वीडियो रेलिवेंट होगी। तो स्टार्ट करते हैं हम इसको। What is dispersion? तो dispersion क्या होता है हमें ये बताना है। कह रहे dispersion is a वे, ये एक ऐसा तरीका है जिससे हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। क्या अंडरस्टैंड कर सकते हैं? How spread out और स्कैटर्ड द डेटा इज, कि कितना जो हमारा डेटा है या फिर डाटा है वो स्प्रेड हो रखा है, फैला हुआ है, स्कैटर्ड हो रखा है, है ना। तो अगर आपको देखना है कि जो आपका डाटा है वो कितना स्कैटर्ड है, कितना फैला हुआ है, तो ये देखने का, ये कह सकते हैं इसमें हेल्प कौन करता है हमारी, या फिर हमें ये देखना है कि कितना फैला हुआ है, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हमारी कौन हेल्प करेगा, dispersion. ठीक है, वाइल द एवरेज, जैसे कि एवरेज हो गया, मीन, ठीक है, ये हमें सेंट्रल वैल्यू देता है कि हाँ भाई ये एक सेंट्रल वैल्यू है और इसके आसपास ही क्या होंगी, बाकी वैल्यूज होंगी। पर जो dispersion है ना वो टेलर्स, मतलब वो हमें बताता है how much the data points differ from this central value, कि अगर इसके आसपास है वो तो बताता है हमें कौन, सेंट्रल टेंडेंसी, जिसमें हमने मीन मीडियन मोड पढ़ा। बट यहाँ पे जब हम dispersion के थ्रू क्या है सॉल्व करेंगे, या dispersion हमें क्या बताता है कि जो हमारा डेटा है वो सेंट्रल वैल्यू से कितना फैला हुआ है, मतलब कितना ऊपर है। फॉर एग्जाम्पल सेंट्रल वैल्यू आई है हमारी फाइव हंड्रेड, ठीक है, लाइक हमारा मीन आ गया या जो भी आ गया वो फाइव हंड्रेड आया है। अब सेंट्रल टेंडेंसी ने हमें ये बताया कि सब ऑन एवरेज बेसिस पे क्या है पाँच सौ के आसपास है, एवरेज बता दिया उसने। बट हो सकता है जो आपने प्लस किया और जो आपका आया मीन, उसमें जो आपने वैल्यूज प्लस की थी, हो सकता है उसमें एक वैल्यू हंड्रेड हो, एक वैल्यू टू हंड्रेड हो, ऐसे ऐसे हो सकती है। तो उसने जब आपने एवरेज निकाला तो आपने ये देख लिया कि हाँ भाई एवरेज फाइव हंड्रेड है, बट अब देखो एक वैल्यू क्या थी उसमें हंड्रेड भी थी, तो हंड्रेड तो बहुत दूर है फाइव हंड्रेड से, तो ये बहुत दूर है, है ना, स्कैटर्ड है, फैला हुआ है। तो यही dispersion हमें बताता है कि कितना फैला हुआ है, ये हमें ये चीज़ बताता है, ये चीज़ समझने में हमारी हेल्प करता है।
तो वही लिखा है कि dispersion टेलर्स, ये हमें बताता है how much the data points, जो भी डेटा के पॉइंट है वो कितने एक दूसरे से अलग हैं, एक दूसरे से मतलब सेंट्रल वैल्यू से कितने वो अलग हैं। इन सिंपल टर्म ये हमें शो करता है whether the data is tightly packed. ये हमें बताता है कि जो डेटा है वो टाइटली पैक्ड है, that means जो आपका एवरेज आया है वो क्या है उसके आसपास ही वैल्यूज है या फिर वो स्प्रेड हो रखा है अपार्ट, मतलब बहुत दूर दूर, ठीक है। तो ये हमें क्या है dispersion बताता है। इसीलिए हमने पहले मीन मीडियन मोड पढ़ा था, उसके बाद स्क्यूनेस पढ़ा था एंड उसके बाद हम क्या है dispersion पढ़ रहे हैं। ओके, तो और देख लेते हैं इसका meaning. Dispersion is a term use to describe. Dispersion एक ऐसी टर्म है जिसे यूज किया जाता है डिस्क्राइब करने के लिए कि कितना स्प्रेड हमारा डाटा है। ये हमें बताता है कि जो नंबर है हमारे डेटा सेट में वो कितना एक दूसरे से क्लोज है या कितना एक दूसरे से दूर है। For example if you are looking at the test score, अगर आप क्या टेस्ट स्कोर, आपने टेस्ट लिया उसके स्कोर देख रहे हो, dispersion will show, तो dispersion के थ्रू क्या है ये शो करेगा dispersion whether the most student scored around the same marks. ये हमें बताएगा कि जो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं क्या उन्होंने सेम मार्क्स को ऑब्टेन किया है, और if there was a wide range of score या फिर वाइड रेंज ऑफ स्कोर्स हैं, ठीक है। तो ये चीज़ के लिए ये कि हमारी क्या हेल्प करता है। Now how to measure dispersion. अब हमने बोला कि ठीक है dispersion ये होता है, पर कैसे हम इसे मेजर करते हैं? तो कह रहे हैं there are few common ways, कुछ ऐसे तरीके हैं जिससे हम मेजर कर सकते हैं कि कितना हमारा जो डेटा है, ठीक है, वो स्प्रेड है। तो देखते हैं, सबसे पहले आता है हमारा रेंज, ठीक है। तो इसके ना हम डिटेलिंग में जो क्वेश्चन आंसर्स होते हैं, प्रैक्टिकल होते हैं बेसिकली, वो इसके नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पे सिर्फ हम इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, ठीक है, वरना ये इनके फॉर्मूलेज आपको लर्न करने होते हैं और उसके बेसिस पे फिर आपसे क्या है क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम मीनिंग देख रहे हैं because ये थ्योरेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से लेक्चर बन रहा है। तो रेंज क्या होता है, कह रहे हैं this is the simplest way to measure dispersion. कह रहे हैं ये ना सबसे सिंपल, सबसे आसान सा तरीका है मेजर करने का dispersion को। It is just, ये क्या होता है, डिफरेंस होता है किसके बीच में, हाईएस्ट और लोएस्ट वैल्यू, कितनी हाईएस्ट वैल्यू है और कितनी लोएस्ट वैल्यू है, उनको माइनस कर देता है तो हमारा डिफरेंस क्या आ जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं, like if the highest test score 90 है एंड जो लोएस्ट है टेस्ट स्कोर वो 60 है, तो रेंज क्या है इसकी, 90 में से 60 माइनस कर देंगे तो 30 क्या आ जाएगी, हमारी रेंज आ जाएगी, ठीक है। फिर आता है हमारा मीन डेविएशन। ये भी एक ऐसा तरीका है, this measures, ये मेजर करता है कि how far each data point is, कि कितना दूर दूर हर एक डेटा पॉइंट है on average from the average value. Average से कितना जो अलग पॉइंट है, बाकी पॉइंट्स है वो दूर है, ठीक है। हम इसमें एवरेज वैल्यू जो हमारी मीन होती है, मीन से कितना दूर है बाकी के पॉइंट स्कैटर्ड हो रखे हैं, वो हम इससे क्या है पता लगा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे पहले बोला भी गया, it give a sense of how much the number vary from the middle. ये हमें ये बताता है कि जो हमारी मिडल वैल्यू आई है या फिर जो हमारी एवरेज आया, मीन आया है, उससे जो बाकी की वैल्यूज़ है वो कितनी दूर हैं, ठीक है। फिर आता है हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन। कह रहे this is bit more detailed, ये और आपको डिटेलिंग देता है। It look at how much each number in the data set differ from the average. ये हमें बताता है कि जो डाटा में हमारे जितने भी नंबर हैं वो एवरेज uh, से कितना अलग हैं, कितना दूर दूर है, and then take an average of those differences, और फिर उन डिफरेंसेस का भी क्या है, ये एवरेज uh, लेता है।
A small standard deviation means, जैसे कि अगर स्मॉल स्टैंडर्ड डेविएशन आ रहा है दैट मीन्स जो नंबर है वो क्लोज है एवरेज के, और अगर लार्ज स्टैंडर्ड डेविएशन है दैट मीन्स जो डाटा है वो बहुत ही ज़्यादा स्प्रेड आउट है हमारे मीन से, ठीक है। फिर आता है वेरियांस। कह रहे variance is a similar to standard deviation, variance similar जैसा है स्टैंडर्ड डेविएशन से बट स्क्वायर्ड, बट क्या होता है इसमें स्क्वायर्ड कर दिया जाता है, मतलब उसका स्क्वायर कर दिया जाता है। इट इज़ अनदर वे, ये भी एक ऐसा तरीका है, दूसरा तरीका है जो शो करता है कि कितना है हमारा जो डेटा वेरी है उसके एवरेज से, ठीक है। फिर आता है हमारा क्वार्टाइल डेविएशन, जिसे हम इंटर क्वार्टाइल डेविएशन भी बोलते हैं। ये क्या करता है, this look at the middle 50% of the data, it is the difference between first quartile 25% and the third quartile 75%। ये क्या है, 50% ऑफ डेटा को मतलब क्या है ये देखता है। इट इज़, ये क्या बोल रहे हैं कि ये डिफरेंस बताता है फर्स्ट क्वार्टाइल जो कि 25% मार्क्स हो गए लाइक, और थर्ड क्वार्टाइल लाइक 75% मार्क्स हो गए, ठीक है। तो ये उसका बताता है, ये हेल्प करता है अंडरस्टैंड करने में कि कितना स्प्रेड है हमारा data central part of the data से। अच्छा, अब हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंस इसकी। तो वाई dispersion इज इंपॉर्टेंट, ये इसकी इंपॉर्टेंस देखते हैं यहाँ पे हम। कह रहे ये ना हमें क्लियर पिक्चर देता है। कह रहे जब एवरेज तो आपको बताता है कि भाई सेंट्रल वैल्यू क्या है, पर जो dispersion है वो ये बताता है कि बाकी वैल्यू इस एवरेज से कितनी दूर दूर है, पास है, दूर है, डाटा पैक्ड है आपका, स्प्रेड आउट है, स्कैटर्ड है, ये बताता है। नेक्स्ट, हेल्प इन कंपैरिजन, ये हमारी हेल्प करता है कंपैरिजन करने में। कैसे? कह रहे dispersion हेल्प करता है कंपेयर करने में अलग अलग डेटा सेट को, और फिर हम देख सकते हैं कि जो हमारा डेटा है उसमें वेरिएबिलिटी कितनी है। फिर है हेल्पफुल होता है ये हमारा डिसीजन मेकिंग में, यूजफुल होता है ये हमारा डिसीजन मेकिंग में। Knowing how much data vary, अगर हमें पता लग जाता है तो जो डाटा है वो सेंट्रल वैल्यू से कितना वेरी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, किस फील्ड में, बिजनेस, फाइनेंस, रिसर्च, बिकॉज ये हेल्प करता है सो दैट जो लोग हैं वो क्या है इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग कर सके, इन्फॉर्म्ड डिसीजन मेकिंग कर सके। फिर हम इसके एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो सबसे पहले बोल रहे हैं अंडरस्टैंड डेटा वेरिएबिलिटी, इसमें हम जो डेटा की वेरिएबिलिटी है ना वो अच्छे से समझ सकते हैं हम। कह रही है हेल्प करता है अंडरस्टैंड करने में कि हाउ मच डेटा पॉइंट्स, कितने जो डेटा पॉइंट्स है वो हमारे अलग हैं एक दूसरे से। सेकंड है आइडेंटिफाई कंसिस्टेंसी। सम केसेस में जो लोअर dispersion है वो इंडिकेट करती है, शो करती है कि जो कंसिस्टेंसी है डेटा में जो क्या है अच्छी चीज़ होती है। फिर सपोर्ट बेटर एनालिसिस, जब हम एक बार जान लेते हैं कि भाई स्प्रेड जो है हमारा वो कितना है डेटा में, तो आप क्या है अच्छे से और एनालाइज इंटरप्रिटेट कर सकते हो रिजल्ट को। फिर है डिसएडवांटेजेस, तो डिसएडवांटेजेस भी देख लेते हैं हम। तो कह रहे कैन बी कॉम्प्लिकेटेड, कह रहे some methods like standard deviation हो गया, ये कॉम्प्लेक्स होते हैं कैलकुलेट करने के लिए और अंडरस्टैंड करने के लिए, सेंसिटिव टू आउटलायर्स। नेक्स्ट है measure like range can be affected by extreme values, like range है, अगर रेंज निकाल रहे हो तो आप उसमें हाईएस्ट और लोएस्ट कर रहे हो, बट हो सकता है ये अफेक्टेड हो एक्सट्रीम वैल्यू से, जो क्या है कहीं ना कहीं यहाँ पर रिफ्लेक्ट नहीं हुई है, ठीक है। फिर आता है मे ओवर एम्फसाइज वेरिएबिलिटी, कह रहे हैं इसने फोकस किया है too much on dispersion might, मतलब इसने फोकस मतलब focusing too much on dispersion, अगर आप dispersion पर टू मच फोकस करोगे might lead to missing other important aspect of data, तो आप जो अदर एस्पेक्ट है डेटा का उसको हो सकता है इग्नोर करो।
फिर हम एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका, बिकॉज एग्जाम्पल भी क्या है आपको अंडरस्टैंड के लिए, अंडरस्टैंडेबिलिटी के लिए बहुत अच्छा होगा। तो imagine you have a two group of students taking the same test. आपके पास दो ग्रुप हैं स्टूडेंट्स के और आपने उनका क्या है सेम टेस्ट लिया है। Both group have average score और उनका जो एवरेज स्कोर है वो सेवेंटी आया है, ठीक है, कि दोनों ग्रुप का क्या है जो एवरेज स्कोर है वो क्या है सेवेंटी है। But however in the first group, पर जो फर्स्ट ग्रुप है all student scored between sixty eight and seventy two. तो जितने भी जो फर्स्ट ग्रुप के स्टूडेंट्स हैं ना उनका कहीं ना कहीं 68 से 72 के बीच में क्या है स्कोर रहा है। वाइल जो सेकंड ग्रुप है उसमें जो स्कोर है वो रेंज है 50 टू 90। तो जो सेकंड ग्रुप है इसका हायर dispersion है, meaning the score as more spread. क्यों? क्योंकि देखो 50 से लेकर 90 तक है, मतलब ये ज़्यादा स्प्रेड है, ठीक है, तो ये बताया हुआ है। फिर हम टाइप्स भी देख लेते हैं इसके, टाइप्स ऑफ dispersion. कह रहे हैं एक होता है एब्सोल्यूट मेजर और एक होता है रिलेटिव मेजर। एब्सोल्यूट मेजर में देख रहे हैं, कह रहे हैं इसके अंदर आ जाता है range, variance and standard deviation. ये स्पेसिफिक नंबर मतलब दे ये देता है आपको एक specific number showing the spread of data, ये बताता है कि कितना स्प्रेड ऑफ डेटा है। फिर आता है रिलेटिव मेजर, इसके अंदर क्या आ जाता है लाइक कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन हो गया, ठीक है, जो क्या है जो आपकी हेल्प करता है, कंपेयर करता है लेवल ऑफ dispersion में, ठीक है, एवरेज वैल्यू हो गया, मेक इट ईजियर, ये आपको ईजी करता है कि आप क्या है कंपेयर कर सको डिफरेंट डिफरेंट डाटा को। तो अब हम इसकी समरी देख लेते हैं। तो समरी में क्या बोल रहे हैं, इन शॉर्ट जो dispersion है is all about understanding how spread out और वेरिड द डेटा। तो dispersion में हमने क्या पढ़ा, हमने यही अंडरस्टैंड करने की कोशिश की कि जो हमारा डेटा होता है वो सेंट्रल वैल्यू से कितना वेरी होता है, ठीक है, कितना फैला होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है समझना, बिकॉज ये हेल्प करता है हमें कि हम फुलर अंडरस्टैंडिंग कर सके अपने डेटा की, ठीक है, beyond just knowing the average. ये नहीं है कि एवरेज ही जाने, एवरेज तो जाना है, गुड है, बट उसके अलावा डेटा को और अच्छी तरीके से, डिटेल तरीके से अंडरस्टैंड करने के लिए कि हम dispersion की हेल्प लेते हैं। इसके थ्रू हम देखते हैं कि कितना हमारा डेटा में वेरिएशन है, कितने हमारा जो डेटा है वो स्कैटर्ड है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन का आंसर। आपको मीनिंग पूछ लेंगे, उसके साथ इंपॉर्टेंस पूछ लग, पूछ सकते हैं, मेजर्स पूछ सकते हैं, ठीक है, या फिर आपसे एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस पूछ सकते हैं। तो ये फुल फ्लेज हमने क्या है क्वेश्चंस कर लिया है। इसमें से आपको जो बनेगा आप करके आ सकते हो। पॉइंटर्स को पहले डायग्राम में बना के उसके बाद आप उसको एक्सप्लेन कर सकते हो। आपको समझ आया होगा इस वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में इसके जो भी जो हमने पढ़े स्टैंडर्ड डेविएशन रेंज, ये सब इनके क्वेश्चंस करेंगे और वो वही होंगे जो आपको एग्जाम में आए हुए हैं, सो दैट हर एक टाइप का क्वेश्चन भी कर लेंगे हम और आपको पता भी लग जाएगा, ठीक है। तो होप आपको ये क्वेश्चन का आंसर समझ आया हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो आपने लाइक कर देना है इस वीडियो को और शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ। एंड अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कर लेना और चैनल को विजिट भी कर लेना, बिकॉज वहाँ पर अलग अलग सेमेस्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स ऐसे ही डले हुए हैं, तो वो भी आपके लिए हेल्पफुल होंगे। Thank you for watching this video.